आज IBPS RRB PO का फर्स्ट डे हो गया है खत्म। बहुत सारे लोगों का ये पहला ही एग्जामिनेशन होगा, बहुत सारे लोगों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया होगा। तो कुछ लोग ऐसे भी होंगे कि यार जो उम्मीद थी परफॉर्मेंस की, उस उम्मीद के हिसाब से परफॉर्मेंस नहीं गया होगा। टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। आपके लिए एक छोटा सा सेशन बाद में भी करेंगे। अभी फिलहाल मैं बात करने वाला हूं उन सारे स्टूडेंट्स के लिए जिनका एग्जामिनेशन कल है। देखो, मुझे बस एक चीज बतानी है, ज्यादा टाइम लूंगा नहीं मैं आपका। हम लोगों ने रात के 10 बजे वाले सेशन में जितनी भी चीजें प्रैक्टिस करी है, जिस लेवल पे प्रैक्टिस करी है, पेपर उसके बाहर गया ही नहीं है। मैंने आपको 8 हॉट कैटेगरी पजल बताए थे और हर शिफ्ट में उस 8 में से दो तीन दो तीन पजल आपको देखने को ही मिले। तो बस वो 8 हॉट कैटेगरी पजल्स अगर आप अच्छे से डील कर लिए हो, उनके अलावा जो भी टाइप्स मैंने आपको 10 बजे वाली क्लास में करा है वो सारे के सारे डिटेल में अच्छे से करे हो। इन केस आप 10 बजे वाली क्लास अटेंड नहीं करते हो, बट आपके सामने ये जो टाइप्स मैंने लिखे हैं, ये सारे के सारे टाइप्स अगर आपको अच्छे से आता है, कॉन्फिडेंट हो, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप बिंदास सो जाओ, प्रॉपर आराम करो, कल का दिन आपका बहुत अच्छा होगा। ठीक है, अब एक चीज जो मुझे आपको बतानी है, आ, सबसे पहले तो पजल की बात कर लेते हैं। ये फर्स्ट शिफ्ट था। फर्स्ट शिफ्ट में आपको year based, box based, uncertain, floor based and circular sitting arrangement puzzles देखने को मिले थे। मिनिमम 20 मार्क की पजल्स आ ही रही है, 20 से 25 मार्क का वेटेज पजल का रह ही रहा है। ठीक है, उसके बाद सेकंड शिफ्ट में लीनियर अरेंजमेंट आई थी, मंथ बेस्ड पजल थी, फ्लोर बेस्ड थी, एज कैलकुलेशन बेस्ड पजल थी। थर्ड शिफ्ट में लीनियर अरेंजमेंट था, सर्कुलर था, डेजिग्नेशन बेस्ड था, अनसर्टन था, मंथ एंड डेट का कॉम्बिनेशन था। एंड अगर हम बात करते हैं फोर्थ शिफ्ट की, linear setting arrangement, month date month वाला पजल एंड उसके साथ वेरिएबल एंड एक बॉक्स बेस्ड पजल। ये सारे के सारे टाइप्स हम लोगों ने प्रैक्टिस कर रखे हैं। अब हो क्या रहा है ना, आपके एग्जामिनेशन में ये जो 4 से 5 पजल्स आ रही है, ध्यान से सुनना क्या कह रहा हूं, 4 से 5 जो पजल्स आ रही है उनमें से एक या दो पजल्स इजी है। 4 से 5 पजल्स में से 1 से 2 पजल्स क्या आ रही है, इजी आ रही है। ठीक, उसके बाद आपको 1 से 2 पजल्स मॉडरेट मिल रही है। ठीक, और आपको एकाध पजल जो है वो मॉडरेट प्लस लेवल की मिल रही है। ऐसा देखा है हमने कुछ शिफ्ट में, एक आध शिफ्ट में, कि मॉडरेट लेवल से थोड़ा सा आगे उसका लेवल है। इन केस पजल का ग्ला मतलब पजल गो थ्रू करके आपको समझ में आता है कि इस पजल का लेवल मॉडरेट प्लस है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि वो पजल सबसे आखिरी में करो। REASONING में आप अगर जिस तरीके से आज लेवल देखने को मिला है 32 से लेके 35, 36 तक एक्यूरेसी अच्छे रखते हुए क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर रहे हो, 32, 31, 32 से 35 तक आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हो, ठीक है। इवन कुछ कुछ स्टूडेंट्स ने तो मुझे कमेंट किया है, जो लोग रात 10 बजे रेगुलर क्लासेस अटेंड करते हैं कि सर 38 हो गए, 37 हो गए, 39 हो गए, है ना। तो ये आपके प्रैक्टिस और रिवीजन के ऊपर सारा डिपेंड करता है। ये तो बात कर ली हमने किस चीज की, ये तो बात कर ली हमने पजल्स की। अब पजल के अलावा एक मिसलेनियस चीज भी यहाँ पर आ, हमें देखने को मिलती है। मिसलेनियस चीज में क्या होता है, syllogism, blood relation, direction and distance, inequality, Chinese coding, order ranking, meaningful word, ये तो छोड़ देना है क्वेश्चन, ये अटेम्प्ट करना ही नहीं है। Pair counting and operation based question, ये क्वेश्चंस आपको देखने को मिला है। हर एक टाइप अगर आपको याद है तो हर एक टाइप हमने इसमें अच्छे से डील कर रखा है। Syllogism, blood relation, blood relation एक ही शिफ्ट में आया था आज, हो सकता है कल के शिफ्ट्स में सारे के सारे शिफ्ट्स में हमें ब्लड रिलेशन देखने को मिले, हो सकता है, ठीक है। Direction and distance, inequality, Chinese coding, सारे के सारे इजी टॉपिक्स हैं। मिसलेनियस पार्ट में कहीं पे कुछ भी डिफिकल्ट आज नहीं था, इवन मॉडरेट भी नहीं था, है ना। तो यहां पर आज का जो शिफ्ट है उसमें reasoning easy to moderate level की आई थी, तो कल भी हमें इजी टू मॉडरेट लेवल ही एक्सपेक्टेड है। और एक चीज बताता हूं, अगर एग्जामिनर के मन में रहा कि पेपर को डिफिकल्ट बनाना है, 40 के 40 क्वेश्चन वो डिफिकल्ट नहीं देगा, वो 40 में से मैक्सिमम 10 या 12 क्वेश्चन डिफिकल्ट दे देगा मैक्सिमम। आपका टारगेट ये होना चाहिए कि आपको आने वाला हर एक क्वेश्चन आप सॉल्व कर लो। तो सबसे पहला टारगेट यही है, जितने क्वेश्चन हम सॉल्व कर सकते हैं, जितने क्वेश्चन को हम अच्छे से 100% एक्यूरेसी के साथ टैकल कर सकते हैं, उन क्वेश्चंस को हमें डील करना है। तो दैट्स इट. आपके एग्जामिनेशन के लिए ऑल द बेस्ट, अच्छे से पेपर दे के आना, रिजल्ट अच्छा आएगा, जो भी रिजल्ट आएगा उसके हिसाब से हम अपनी आगे की स्ट्रैटेजी मॉडिफाई कर लेंगे। So that's it, thank you, take care and सबसे important enjoy your time. Thank you so much, bye bye, take care.